Samsung Galaxy S21 Ultra, यह जो स्मार्टफोन है, इस तर मुझे बहुत ही इंप्रेस किया है, खास करके इस पर जो 100X Space Zoom Feature जो दिया हुआ है, वो आसम लेवल का है, इन फाक्ट मैंने एक वीडियो बनाया था, जिसमें मैंने जो मून है उस पर जूम इन किया था, इस 100X Space Zoom Feature का उप्या करके, वैसे जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है, उसका लिंक मैंने यहां पर दिया हुआ है, वैसे यह जो स्मार्टफोन है, Samsung Galaxy S21 Ultra, इस पर 3X Optical Zoom है और साथ में 10X Optical Zoom भी दिया हुआ है, तो दो जूम लेंसे इस स्मार्टफोन पर Samsung ने दिया हुआ है, तो इस बार मैं पिर से यह जो 100X Space Zoom है, इसका उप्योग करके जो फ्लेमिंगोज है, उन पर जूम करने वाला हूँ, वैसे फ्लेमिंगोज को कैप्चर करना काफी मुश्किल किसम का था, मैं नवी मुंबई में रहता हूँ, और यहां पर DPS स्कूल जो है, उसके बगल में एक चोड़ा सा प अगर मेरे पास यह स्मार्टफोन उस समय होता, Samsung Galaxy S21 Ultra तो एपिक लेवल के शॉट्स मिल जाते हैं, उस एपिक सिचुएशन को कैप्चर करने के लिए मेरे पास उस समय यह एपिक स्मार्टफोन नहीं था, तो फाइनली मुझे वह मौका मिल गया और मेरे हाथ में यह एपिक समार्टफोन भी था, तो मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार के शॉट्स आप इस समार्टफोन के साथ में शूट कर सकते हैं, और खास करके, फ्लेमिंगोस के, या फिर कोई भी ऐसे बर्ड्स के, जो की काफी दोर है, अफ्कोर्स यह जो स्मार्टफोन है, बहुत ही बढ़िया कॉलिटी नहीं मिलने वाला है, 100X जूम पर, जो कॉलिटी है, वो बलरी टैप की है, इतना कुछ इंप्रेसिव नहीं है, लेखिन, अगर आप जूम लेवल को रेद्यूस करेंगे, सम्वेर अराउंड, I think, 60% या 70% पर आपको डिसेंट कॉलिटी मिल जाएगा, 50 पर आपको बढ़िया कॉलिटी मिल जाएगा, और उससे अगर आप कम जाएगे, तो जो कॉलिटी है, जैसे आप जूम को कम करते रहेंगे, एक तरा से अंजूम करते रहेंगे, तो जो कॉलिटी है, वो और भी भैतर होती जाएगी, क्यूंकि इस पर 3X ऑप्टिकल जूम है और 10X ऑप्टिकल जूम है, तो जो ऑप्टिकल जूम लेवल्स है, उनकी जो क्लारिटी है, वो तो आउसम लेवल होने वाली है, तो ये देखे, इस प्रकार से मैंने इन फ्लेमिंगो को कैप्चर करने की कोशिश की है, ये 100X पेस जूम का उप्योग करके, आप इमेजिन कर इन फ्लेमिंगो को कैप्चर किया था, तो उस समय जो लाइटिंग कंडिशन थी, वो इतनी कुछ खास नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद जो क्वालिटी है काफी अच्छी है, और यहां पर मैंने 8K वीडियो रिकॉर्डिंग भी किया हुआ है, ये देखे, ये है 8K वी को कैसे लगे, कमेंस के मादम से मुझे जरू बताईए, इस वीडियो को लाइक जरू कीजिए और देखते रहिए,